Hello everyone, welcome to our channel star physical education. Friends, आज के इस video में हम कवर करने वाले हैं मोस्ट Important 500 question रहेंगे हमारे, वन लाइनर क्वेश्चन आंसर हैं। हम जल्दी जल्दी करेंगे, सिर्फ रिवीजन रहेगा ये हमारा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। घाव द्वारा कौन सा रोग फैलता है? तो ये होता है आपका टिटनस। कौन सा रोग जल द्वारा नहीं फैलता? इन्फ्लुएंजा नहीं फैलता। फील पांव रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? क्लूकेस मच्छर के द्वारा होता है। ल्यूकेमिया किसकी बीमारी होती है? ये होती है आपकी रक्त की। छूत की बीमारी नहीं है, हिस्टेरिया। कौन सा रोग वायरस द्वारा उत्पन्न होता है? तो ये है आपका चेचक। मलेरिया रोग फैलता है, इन्फ्लुएंजा मच्छर से फैलता है। सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं आपके, हंड्रेड परसेंट फाइव नंबर के क्वेश्चन इसमें से ही आएंगे आपके, इससे बाहर नहीं आएगा। डिफ्थीरिया रोग का संबंध है कंठ से। खसरा रोग का कारण है विषाणु। संक्रामक रोग है मलेरिया। किस रोग का वाहक है ग्रह मक्खी? तो ये आपका हैजा। टाइफाइड में शरीर का मुख्य रूप से प्रभावित होने वाला है अंग है आंत। वायरस द्वारा होने वाले रोगों में से एक क्या है? इन्फ्लुएंजा। पोलियो वायरस का संक्रमण होता है जल तथा खाद्य प्रदूषण के द्वारा होता है। एचआईवी के द्वारा होने वाला रोग है आपका एड्स। मलेरिया तथा डेंगू में क्या ओबेनेस्ट नहीं है? तो ये मच्छर प्रजाति ओबेस्ट नहीं है। विद्यालय स्वास्थ्य कार्यक्रम का अंग है स्वस्थ, स्वस्थ वातावरण, विद्यालय स्वास्थ्य सेवाएं और स्वास्थ्य शिक्षा। स्वास्थ्य संबंधित कार्यक्रम को विद्यालय में सर्वप्रथम क्या कहा जाता है? तो ये क्या कहा जाता है? स्वास्थ्य निराकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1920 में हुई थी। भारतीय red cross society important question है आपका, ये 1920 में स्टार्ट की गई थी। भारतीय क्षय रोग संघ की स्थापना की गई थी 1939 ईस्वी में। स्वास्थ्य वह मानसिकता तथा शारीरिक गुण माना जाता है जिसमें व्यक्ति के शारीरिक अंग आंतरिक रूप से और बाहरी रूप से अपने वातावरण में व्यवस्थित हों। यह कथन किसका है? वोल्टमर तथा एसलिंगर का है। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक होता है, क्या आवश्यक होता है? हमारा संतुलित आहार आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आहार शारीरिक श्रम करने वाले एक व्यक्ति को लगभग कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? तो ये 3600 से 4500 कैलोरी की आवश्यकता होती है एक नॉर्मल बंदे को जो परिश्रम करता है। साधारण कार्य करने वाले एक व्यक्ति की लगभग कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? तो ये 2500 से 3000 तक कैलोरी की आवश्यकता होती है एक साधारण व्यक्ति को, और स्पोर्ट्स पर्सन को होती है 3600 से 4500 तक। किस आहार को संपूर्ण कहते हैं, संपूर्ण आहार कहते हैं? तो ये आपका है दूध। संतुलित आहार क्या है? जिसमें उचित खाद्य पदार्थ का समावेश हो, जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में व अनुपात में हो तथा सुपाच्य, आकर्षक व रुचिकर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वृद्धि काल में भोजन में किन पोषक तत्वों का अधिक समावेश होना चाहिए? तो ये आपका प्रोटीन होना चाहिए। रक्तअल्पता रोग किस खनिज लवण की कमी के कमी से होता है? तो ये लोह तत्व होता है, इसको हम एनीमिया के नाम से भी जानते हैं। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितनी कैलोरी प्राप्त होती है हमें? तो ये 4.1 कैलोरी प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, चेचक के विषाणु का नाम क्या है? तो ये वेरियोला वायरस है। डिप्थीरिया का मुख्य रूप से क्या होता है? छोटे बच्चों में होता है डिप्थीरिया। भोजन को विषाक्त बनाने वाले आंतरिक कारक क्या हैं? ये हैं परजीवी रासायनिक पदार्थ। टिटनेस में होने वाला मुख्य विकार क्या है? शरीर का ऐंठ ऐंठ जाना, ये टिटनेस में मुख्य विकार होता है। संक्रामक रोगों से बचाव का मुख्य उपाय क्या है? ये टीके लगवाना। वायु द्वारा फैलने वाले रोग कौन से होते हैं? ये चेचक। आधुनिक विचारधारा के अनुसार व्यक्ति का स्वास्थ्य किस स्थिर पर निर्भर करता है? तो ये शारीरिक, मानसिक एवं आध्यात्मिक। परजीवी प्ला, प्लाज्मोडियम उत्पन्न करता है, ये क्या करता है? मलेरिया उत्पन्न करता है। पीलिया रोग किससे प्रसारित होता है? तो ये होता है आपका जल भोजन से। विषाणु के द्वारा बीमारी होती है, ये कौन सी होती है? हैजा। बीसीजी का टीका निम्न में से किससे विरुद्ध प्रतिरक्षा उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो ये तपेदिक या यक्ष्मा। एड्स रोग किसके द्वारा फैलता है? ये वायरस के द्वारा फैलता है। कौन सा रोग कवक मतलब फंगस भी बोलते हैं जिसको उत्पन्न होता है, तो ये दाद होता है एक प्रकार का। हैजा और टाइफाइड किस प्रकार की बीमारियां हैं? भोजन तथा जलजनित रोग हैं ये। वायु द्वारा कौन सा रोग फैलता है? तपेदिक फैलता है। जल द्वारा कौन सा रोग फैलता है? ये है हैजा। संपर्क द्वारा कौन सा रोग फैलता है? ये सिफिलिस भी बोलते हैं एक रोग को। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, शारीरिक क्रियाकलापों द्वारा बच्चों की संपूर्ण शिक्षा को कहते हैं शारीरिक शिक्षा। किस देश में शारीरिक शिक्षा पर पुराने समय से ही अधिक बल दिया गया है? तो ये यूनान से स्टार्ट किया गया था और इन्होंने ही सबसे पहले शारीरिक शिक्षा पर बल दिया था। किस दार्शनिक ने शारीरिक प्रशिक्षण को युवाओं के लिए आवश्यक माना है? तो ये सुकरात, अरस्तु और प्लेटो तीनों ने कंपलसरी शारीरिक प्रशिक्षण को माना है। शारीरिक शिक्षा शिक्षा पद्धति का एक अभिन्न अंग है जिसका उद्देश्य शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से नागरिकों को शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक तथा सामाजिक रूप में सक्षम बनाता है। यह परिभाषा किसकी है? ये चार्ल्स बुचर की है। इंपॉर्टेंट है, दो तीन बार आ चुकी है। जितने भी क्वेश्चन मैंने लिए हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं, सिर्फ एजुकेशन, physical education से रिलेटेड हैं ओनली। किसने कहा शारीरिक क्रियाओं पर केंद्रित अनुभव द्वारा जो परिवर्तन मानव में आते हैं वे शारीरिक शिक्षा कहलाते हैं? तो ये किसने कहा था? रोजालिंड कैसिडी ने कहा था। किसने कहा है शारीरिक शिक्षा शिक्षा के विस्तृत क्षेत्र का वह अंग है जो मांसपेशियों से होने वाली बड़ी क्रियाओं तथा उनमें संबंधित प्रतिक्रियाओं से संबंध रखता है? ऐसा किसने बोला है? जेबी नेस ने। ये शारीरिक शिक्षा के विस्तृत क्षेत्र का अभिन्न अंग बताते हैं जेबी नेस। नेक्स्ट आपका शारीरिक शिक्षा व्यक्ति व्यक्ति विशेष के सामाजिक व्यवहार में वह परिवर्तन है जो मांसपेशियों तथा उनसे संबंधित बड़ी गतिविधियों की प्रेरणा से उपजता है। ये किसने बोला है? सीसी कोबेल ने बोला है। शारीरिक शिक्षा, ये नेक्स्ट में देखते हैं हम। शारीरिक शिक्षा उन सॉरी शारीरिक शिक्षा उन परिपूर्ण एवं संतुलित अनुभवों का जोड़ है जो व्यक्ति को बहुपेशीय प्रक्रियाओं में भाग लेने से प्राप्त होती है। इन एवं उनकी अभिवृद्धि और विकास को चरम सीमा पर बढ़ाते हैं। यह परिभाषा सी एल ब्राउन ब्राउनेल ने बोला था। देखो इसमें क्या है, शारीरिक शिक्षा उन परिपूर्ण एवं संतुलित अनुभवों का जोड़ बताया गया है कि जो हमारी बॉडी में विकास पैदा करती हैं और अभिवृद्धि और विकास दोनों को बढ़ाती हैं। तो ये ऐसा किसने बोला है? सी एल ब्राउनलेल ने बोला है। शारीरिक शिक्षा किसके विकास से संबंधित है? शारीरिक विकास मानसिक विकास एवं भावनात्मक विकास से। शारीरिक शिक्षा किसके विकास से संबंधित नहीं है? तो ये अनुशासनहीनता शारीरिक शिक्षा नहीं सिखाती। लेसिक के अनुसार शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है स्नायु पेशीय विकास, बौद्धिक विकास एवं भावनात्मक विकास। किसने कहा है खेल को किसी असुर का आविष्कार मानकर आज भी तिरस्कृत किया जाता है? ये कोबेल एंड फ्रांस ने बोला है। शारीरिक शिक्षा द्वारा होने वाले नैतिक विकास का संबंध किसमें है? ये सब नियंत्रण, खेल भावना और नेतृत्व में है। शारीरिक शिक्षा तथा खेल कूद के कार्यक्रम अधिकांश कैसे होते हैं? तो ये सामूहिक होते हैं। शारीरिक शिक्षा तथा खेल के कार्यक्रमों का सामाजिक पक्ष किसका द्योतक है? सामाजिक तथा सामाजिक गुणों का विकास करना। खेल कूद से संबंधित समाजशास्त्र की शाखा का नाम क्या है? तो ये खेल समाजशास्त्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा आपका? नियमों की व्यवस्था को समाजशास्त्रीय भाषा में क्या कहते हैं? तो ये संस्था कहते हैं। देखो नियमों की व्यवस्था जो समाजशास्त्रीय भाषा में कर, कहते हैं वो एक संस्था होती है, एक सोसाइटी होती है। खेल एक माध्यम है जिसके द्वारा बच्चा आनंद की अनुभूति तो करता है, यथार्थ को भी जानना जाना जाता है। यह परिभाषा किसने दी थी? थॉर्नडाइक की है। नेक्स्ट क्या है आपका? खेल मानसिक क्षमताओं को बढ़ाने वाली महत्वपूर्ण क्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति संपूर्ण पर्यावरण के मनोविज्ञान रूप के समन्वय स्थापित करता है। यह परिभाषा स्लावसन की है। देखो खेल से आ, खेल के अकॉर्डिंग खेल की परिभाषाएं किसने दी थी, सबसे पहले किसने माना था? ये हंड्रेड परसेंट एक नंबर का क्वेश्चन आएगा। कम से कम बीस तीस परिभाषाएं हैं, इनमें से एक रहेगी आपकी। तो ये खेल मानसिक क्षमता को बढ़ाने वाली महत्वपूर्ण क्रिया है, ये किसने बोला था? स्लावसन ने बोला था। खेल को एक ऐसा कार्य माना है जिसका उद्देश्य शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक प्रक्रियाओं में तारतम्यता बनाए रखना है। ये परिभाषा किस विद्वान की है? तो ये इरिक्सन ने दी है। देखो खेल को एक ऐसा कार्य माना है जिसका उद्देश्य शारीरिक, मानसिक और सामाजिक प्रक्रियाओं से है, ये इरिक्सन ने बोला है। खेल एक स्वैच्छिक और आत्मकेंद्रित क्रिया है, यह परिभाषा किसने दी थी? तो स्टर्डन ने दी थी। खेल कार्य में एक प्रकार का मनोरंजन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, खेल कार्य में एक प्रकार का मनोरंजन है, यह परिभाषा वैलेंटाइन की है। खेल एक आनंद आनंददायक शारीरिक या मानसिक क्रिया है, उनमें आपने पूर्ण है तथा जिसका कोई अव्यक्त लक्ष्य नहीं होता, ये परिभाषा किसने दी है? रसेल ने दी है। खेल ऐसी क्रिया है जो आनंद प्राप्ति के लिए की जाती है और जिसके अंतिम परिणाम पर विचार नहीं किया जाता, यह परिभाषा हरलाक की है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका?
खेल ऐसी क्रिया है जो आनंद प्राप्ति के लिए की जाती है और जिसके अंतिम परिणाम पर कोई विचार नहीं किया जाता। यह परिभाषा हरलॉक ने दी थी। देखो इसमें हरलॉक से आप रिलेटेड कर सकते हो कि अंतिम परिणाम पर कोई विचार नहीं किया जा सकता, मतलब लोक लगा दिया जाता है, तो ये हरलॉक की है। खेल वह क्रिया है जिसमें एक व्यक्ति उस समय व्यस्त होता है जब वह उस कार्य को करने के लिए स्वतंत्र होता है जिस कार्य को वह करना चाहता है। यह परिभाषा क्रो एंड क्रो ने दी। मतलब जब इंटरेस्ट लेके आप कोई भी चीज़ करते हैं तो वह खेल क्रिया बोला जाता है, जिसमें एक व्यक्ति उस समय व्यस्त होता हुआ भी उसमें इंटरेस्ट लेके करता है, तो ये क्रो एंड क्रो ने की थी। खेल पर आधारित किंडरगार्टन शिक्षा पद्धति का आविष्कार किसने किया था? मोस्ट इंपोर्टेंट है, फ्रोबेल ने किया था। खेल की अतिरिक्त शक्ति सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? ये है सिलर। नेक्स्ट है आपका खेल के मनोरंजन सिद्धांत किसने दिए थे? पिल के सॉरी फिल पैट्रिक ने दिए थे। खेल के पुनरावर्ती सिद्धांत किसने दिए थे? तो ये स्टैनली हॉल ने दिए थे। खेल के पुनर पूर्वानुमान सिद्धांत किसने दिया था? ये दिया था कार्ल ग्रूस ने। खेल का वह कौन सा सिद्धांत है जिसके अनुसार बच्चे खेल के द्वारा तनाव व द्वंद्व को दूर करने के लिए तथा संवेगों के कारण उत्पन्न अधिक शक्ति को व्यय करने के लिए खेलते हैं? तो ये रेचन सिद्धांत है। नेक्स्ट है आपका खेल का वह कौन सा सिद्धांत है जिसके जिसके अनुसार बच्चे अपनी अतिरिक्त इच्छाओं की पूर्ति हेतु खेलते हैं? ये क्षतिपूर्ति सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? खेल का वह कौन सा सिद्धांत है जिसके अनुसार बच्चे अपने भावी जीवन की तैयारी हेतु खेलते हैं? तो ये पूर्वानुमान सिद्धांत है। किसने कहा कि कार्य में व्यक्ति को दूसरे की इच्छा पर आश्रित रहना पड़ता है, जबकि खेल में वह स्वयं अपनी इच्छा पर आश्रित होता है? तो ये रोस ने बोला था। सर्वप्रथम सर्वाधिक खेलों का विकास किस देश में हुआ था? यूनान में हुआ था। खेलों का सर्व सर्वयुग स्वर्णयुग किस देश से संबंधित है? तो ये यूनान से है। जर्मनी में जिम्नास्टिक का पेरेंट फादर किसे कहा जाता है? तो ये गट्स मट्स को कहा जाता है। जर्मनी में खेल विज्ञान को अनिवार्य विषय बनाने का श्रेय किसको जाता है? फ्रेडरिक जॉन को जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता में क्या लोकप्रिय था? नृत्य, तैराकी एवं मुक्केबाजी। भारत में किस युग में व्यायाम के साथ योग का अभ्यास को एक धार्मिक कर्तव्य समझा जाता था? वैदिक काल। राष्ट्रीय एकता की धारणा की प्रकृति कैसी है? धीमी प्रक्रिया, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। आईओए का फुल फॉर्म क्या है? Indian National Olympic Association. IOA कब बना था? तो सन 1920 ईस्वी में बना था। ये आईओ के के बनने में अहम भूमिका किसकी थी? तो ये थी नॉ, नोरेन, डॉक्टर एजी नोरेन तथा एम उसकी एच सी बक की थी। नेक्स्ट क्या है आपका? मनोरंजन शब्द किस भाषा के दो शब्दों का योग है? तो ये लैटिन का है। स्वेच्छा से भाग लेना, शारीरिक व मानसिक तनाव में कमी एवं किसी प्रकार की तैयारी व प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती, यह किसकी विशेषताएं हैं? मनोरंजन की। खेल एक स्वैच्छिक और आत्मकेंद्रित क्रिया है, यह कथन किसका है? तो यह है स्टडन का। स्वाभाविक क्रिया शारीरिक मानसिक क्रिया एवं आंतरिक लक्ष्य नहीं होता, ये विशेषताएं किसकी हैं? खेल की हैं।
शारीरिक शिक्षा एवं खेल शिक्षा हमें शारीरिक, सामाजिक और मानसिक विकास, संज्ञानात्मक विकास एवं अतिरिक्त ऊर्जा का सदुपयोग ये महत्व है, ये मनोरंजन के हैं। शारीरिक शिक्षा एवं खेल कूद में शारीरिक, सामाजिक, मानसिक और विकास, संवेगात्मक विकास किसकी अतिरिक्त ऊर्जा है? तो ये मनोरंजन की है। उस क्रिया या गति गतिविधि को क्या कहा जाता है जिसमें भाग भाग लेकर व्यक्ति आनंद एवं खुशी प्राप्त करता है? तो ये आपका मनोरंजन। मनोरंजन की गतिविधियां मान्य होती हैं समाज द्वारा। अच्छा, अवकाश के समय का सदुपयोग, प्रसन्नता एवं संतुष्टि प्राप्त करना एवं तनाव से मुक्त है, ये किसके लक्ष्य एवं उद्देश्य हैं? ये मनोरंजन के हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। खेल व मनोरंजन में संबंधित है क्योंकि दोनों स्वैच्छिक क्रिया दोनों को करता स्वेच्छा से करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा आपका? शिक्षण संस्थाओं में होने वाले खेल किस प्रकार के मनोरंजन है? तो ये स्थानांगत मनोरंजन है। शारीरिक शिक्षा तथा मनोरंजन केंद्रीय बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1950 में हुई थी। रथ दौड़ किस प्राचीन सभ्यता में मनोरंजन का साधन है? तो ये मेसोपोटामिया के टाइम से है। बाल केंद्रित व समाज केंद्र केंद्रित लोचकता सिद्धांत एवं उपलब्ध उपलब्ध साधनों का अधिगम प्रयोग, ये सिद्धांत किसने दिया था? मनोरंजन संगठन के सिद्धांत हैं। ये लघु खेल, लोकगीत एवं धार्मिक उत्सव व कला प्रदर्शन, ये क्रियाएं ग्रामीण मनोरंजन की हैं। ग्रामीण मनोरंजन को प्रभावित करने वाले कारक धन की कमी, गांव में राजनीति का प्रवेश एवं सुविधाओं का अभाव। मनोरंजन के प्रकार सक्रिय मनोरंजन, असक्रिय मनोरंजन एवं इंडोर क्रियाएं। मनोरंजन का भाग नहीं है संघर्ष, संघर्ष करना मनोरंजन का कोई पार्ट नहीं है। संघर्ष मनोरंजन नहीं है, रेडियो सुनना नहीं है। शारीरिक बल वाली मनोरंजन क्रियाएं हैं, ये टेबल टेनिस है। पहले टेबल टेनिस मतलब खाना खाने के बाद में नाइट टाइम में किया जाता था ये, अभी table tennis most important game हो गया है। इसमें जो हमारी मनिका बत्रा है इनको भारत रत्न सॉरी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। तो आप टेबल टेनिस को पूरा सर्च कर लीजिएगा एक बार। व्यावसायिक मनोरंजन का उदाहरण नहीं है तो महिला संगीत क्लब नहीं है। साहित्य गतिविधियों में मनोरंजन गतिविधियां हैं तो ये कवि सम्मेलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा आपका? नेक्स्ट आपका कॉलेज तथा मनो कॉलेज तथा विश्वविद्यालयों में मनोरंजन के साधन हैं खेल कूद, सांस्कृतिक कार्यक्रम एवं साहित्य क्रियाएं। मनोरंजन शब्द अंग्रेजी भाषा के कितने शब्दों से मिलकर बना है? ये टेन। मनोरंजन का प्रत्यक्ष सिद्धांत नहीं है आदर्श नागरिकता। पारिवारिक मनोरंजन, औपचारिक मनोरंजन एवं सामुदायिक और व्यवहारिक मनोरंजन, ये सभी किसमें आते हैं? मनोरंजन के विभिन्न प्रकारों में आते हैं। मनोरंजन का महत्व, मनोरंजन एक मौलिक मानवीय आवश्यकता है। मनोरंजन शिक्षा का एक दूसरे से पूरक है। ज्ञानात्मक विकास, रुचि का विकास एवं आत्मज्ञान की भावना का विकास, ये सभी मनोरंजन में खेल विधि के महत्व हैं। संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास, नैतिक व चारित्रिक गुणों का विकास एवं अच्छी आदतों व नेतृत्वों के गुणों का विकास, ये सभी मनोरंजन में होने वाले लाभ हैं। स्वास्थ्य विकास, आवश्यकता आवश्यक के समय का उपयोग एवं सामाजिक संगठन का क्षेत्र, ये मनोरंजन के क्षेत्र हैं। मनोरंजन में रिक्रिएशन का लेटिन लेटिन शब्द क्या है? पुनः निर्माण करने वाला, रिएक्शन है सॉरी वो।
नेक्स्ट है आपका मनोरंजन में रिएक्शन का लैटिन अर्थ क्या है? तो ये पुनर्निर्माण करने वाला है। मनोरंजन के दो शब्द मन प्लस रंजन का अर्थ मन को आनंदित करने वाली क्रिया। मनोरंजन के प्रत्यक्ष सिद्धांत क्या है? प्रसन्नता का अनुभव करना, क्रिया द्वारा संतुष्टि, कार्य हेतु पुनः ऊर्जा मिलना। मनोरंजन के अप्रत्यक्ष सिद्धांत कौन से हैं? संतुलित विकास, आदर्श नागरिकता का विकास, प्रजातांत्रिक गुणों का विकास। नेक्स्ट है आपका समूह में शामिल होकर आनंद उठाना एवं समूह को दूर से ही देखकर आनंदित होना, ये दोनों निहित हैं मनोरंजन आनंद में। मनोरंजन के आधुनिक साधन है कंप्यूटर, मोबाइल फोन, बीसीडी एवं डीवीडी। नेक्स्ट है आपका प्राचीन काल में भारतवर्ष में मनोरंजन का वर्णन किन ग्रंथों में मिलता है? तो ये रामायण और महाभारत दोनों में मिलता है। मनोरंजन के अच्छे कार्यक्रम नियोजन के गण हैं लिंग के आधार पर समाज की आवश्यकताओं के अनुरूप, उद्देश्यों के लक्ष्यों को प्राप्त करने के अनुरूप। ये थे आपके आज के मोस्ट Important 500 question हैं, सारे के सारे मैंने जल्दी जल्दी करवाए हैं। अभी इसमें मैं दो गेम और ऐड करने वाली हूँ, सो आप वेट करना। इसके पीडीएफ आपको मिल जाएगी। गेम है इसमें टेबल टेनिस और बैडमिंटन मैंने दोनों लिए हैं। मैं शॉर्ट आंसर करवाने वाली हूँ, one liner only. Table tennis खेल की शुरुआत किस देश से हुई थी? तो ये इंग्लैंड से हुई थी। टेबल टेनिस कैसा खेल है? ये इंडोर है। टेबल टेनिस बॉल के निर्माताओं ने इस खेल का नाम क्या दिया था? तो ये पिंग पोंग बोलते थे पहले। पहले टेबल टेनिस खेल को लोग किस समय से खेलना पसंद करते थे? रात को खाना खाने के बाद। पिंग पोंग एसोसिएशन का नाम बदलकर टेबल टेनिस एसोसिएशन कब रखा गया? 1926 में। भारतीय टेबल टेनिस एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? 1938 में। टेबल टेनिस को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? 1988 सियोल दक्षिण कोरिया में हुए थे जो। टेबल टेनिस खेल को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया था? 1950 टोक्यो जापान में। अच्छा, टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन मुंबई में कब हुआ था? 1952 में, याद रखना है। टेबल टेनिस के खिलाड़ी को क्या कहते हैं? पैडलर्स कहते हैं। टेबल टेनिस खेल की विश्व पुरुष टीम प्रतियोगिता में विजेता को कौन सा कप दिया जाता है? तो ये स्वेथलिंग कप दिया जाता है। याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। स्वेथलिंग कप किससे रिलेटेड करता है? टेबल टेनिस से। टेबल टेनिस खेल में विश्व महिला टीम प्रतियोगिता में विजेता को कौन सा कप दिया जाता है? तो कार्बलियान कप दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, टेबल टेनिस खेल में विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कब आयोजित की गई थी? तो ये नाइनटीन ट्वेंटी फर्स्ट को की गई थी। विश्व टेबल टेनिस संघ की स्थापना कब की गई थी? 1926 में। विश्व टेबल टेनिस संघ का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो ये था आपका अधम सरारा। विश्व टेबल टेनिस संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? ये लोसाने स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व टेबल टेनिस संघ का मुख्यालय कहाँ पे है? लोसाने। भारतीय टेबल टेनिस संघ की स्थापना कब की गई थी? तो ये 1938 में की गई थी। भारतीय टेबल टेनिस संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? ये न्यू दिल्ली में है। ज़्यादातर मुख्यालय न्यू दिल्ली में है, एक दो हैं वो कलकत्ता में है।
टेबल टेनिस खेल में स्वर्ण प्रथम अर्जुन पुरस्कार किसे व कब मिला था? तो ये जेसी बोरा को मिला था 1961 में, जिस टाइम पे अर्जुन पुरस्कार स्टार्ट हुआ फर्स्ट में ही किसको मिला था? तो ये अर्जुन पुरस्कार मिला था टेबल टेनिस में जेसी बोरा को। नेक्स्ट है आपका टेबल टेनिस खेल की विश्व एकल पुरुष प्रतियोगिता सेट ब्राइड्स वास बोली जाती है। टेबल टेनिस खेल की विश्व एकल प्रतियोगिता को क्या बोला जाता है? जी जिस्ट कप बोला जाता है। टेबल टेनिस खेल की विश्व मिश्रित युगल प्रतियोगिता का नाम हम हैदुसेक कप है। बर्न बेलाक कप किस खेल से संबंधित है? तो ये भी आपका टेबल टेनिस है। आईटीटीएफ की फुल फॉर्म क्या है? International table tennis federation. Next आपका टेबल टेनिस खेल में टेबल की माप क्या होती है? तो ये two point seventy four into seven four into one point five two five metre होती है। नेक्स्ट है आपका टेबल टेनिस में टेबल की प्लेइंग सरफेस ज़मीन से कितनी फीट ऊपर होती है? तो ये टू फीट होती है और सिक्सटी सेंटीमीटर होती है। फीट में है तो टू और सेंटीमीटर में है तो सिक्सटी। टेबल टेनिस खेल की टेबल में कितनी टांगें होती है? तो ये एट होती हैं। याद रखना, कई बार क्वेश्चन आ जाता है। टेबल टेनिस खेल के कोर्ट को दो समान भागों में विभाजित करने वाली सेंटर लाइन नेट की लंबत मोटाई क्या होती है? तो थ्री एम एम होती है। टेबल टेनिस खेल की गेंद का भार कितना होता है? टू पॉइंट सेवन होता है। टेबल टेनिस की गेंद का व्यास कितना होता है? फोर्टी एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका टेबल टेनिस से रिलेटेड है। आईटीटीएफ की फुल फॉर्म क्या है? International table tennis federation. Table tennis table में टेबल की माप क्या होती है? सॉरी, ये मैंने दोबारा से रिपीट कर रही हूँ, नेक्स्ट आएगा। बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियंस 2019 जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो ये पीवी सिंधु थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन है, याद रखना। बैडमिंटन खेल को अंतर्राष्ट्रीय नियंत्रित करने वाली संस्था क्या है? International badminton federation. आधुनिक बैडमिंटन को खेल को किस देश ने विकसित किया था? तो ये इंग्लैंड ने किया था। बैडमिंटन खेल का पुराना पुराना नाम क्या है? तो ये फेदर टेनिस भी बोलते हैं इसको। फेदर कोक कोक जो होती है वो फेदर की होती है, इससे आप थोड़ा रिलेट करके याद रख लेना। पुरुषों के लिए बैडमिंटन खेल में अंतर्राष्ट्रीय कप की कौन सी प्रतियोगिता होती है? तो ये थॉमस होती है, थॉमस कप। बैडमिंटन खेल में से ये पुरुषों के लिए सबसे पहली अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता कब हुई थी? तो ये 1948 में हुई थी। बैडमिंटन खेल में सबसे पुरानी व प्रचलित प्रतियोगिता है all India championship. Badminton racket में किस प्रकार की ग्रिप अच्छी मानी जाती है? तो ये चमड़े की ग्रिप होती है वो अच्छी मानी जाती है। बैडमिंटन रैकेट में किस प्रकार की स्ट्रिंग लंबे समय तक चलती है? तो लाइनन लाइलॉन की चलती है। कोर्ट के मध्य में बैडमिंटन नेट की ऊंचाई कितनी होती है? फाइव फुट होती है। इंडोर व आउटडोर शटल कॉक में भिन्नता क्या होती है? वजन का होता है, क्योंकि अगर आप इंडोर में खेलते हैं तो फेदर की फेदर होती है जो लाइट वेट होती है कॉक, उससे खेल सकते हैं, और आउटडोर खेलते हैं तो वो प्लास्टिक की कॉक होती है तो उसमें वेट हो जाता है, इसलिए इसलिए वेट का फ़र्क होता है दोनों में। बैडमिंटन नियमों का उल्लंघन किस शब्द में सूचित किया जाता है? तो ये फॉल्ट बोलते हैं इसको। बैडमिंटन महिलाओं में एकल में विजेता होने के लिए एक खिलाड़ी को कितने अंक जीतने होते हैं? तो ये ट्वेंटी वन जीतने होते हैं। बैडमिंटन पुरुषों की युगल विजेता होने के लिए एक टीम को कितना गेम की गेम खेलने सॉरी कितने पॉइंट की ज़रूरत होती है? तो वो भी ट्वेंटी वन की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? बैडमिंटन पुरुषों में युगल विजेता होने के लिए एक खिलाड़ी को कितने अंक जीतने होते हैं? तो ये भी ट्वेंटी वन जीतने होते हैं।
बैडमिंटन में मतलब 21 का ये पूछ रहा है, मैं बैडमिंटन मैच होता है वो कितने पॉइंट का होता है, तो 21 का होता है। बैडमिंटन महिलाओं के युगल में विजेता होने के लिए एक खिलाड़ी को कितने अंक की ज़रूरत होती है, तो वो भी ट्वेंटी फ़र्स्ट का ही गेम होता है, तो इतना ही की होती है। यदि खेल के दौरान शटल कॉक नेट को स्पर्श करती है तो खेल जारी रहता है। किस समय बैडमिंटन सही तरीके से खेला जाए, कौन सी योग्यता सबसे कम महत्व रखती है, तो ये पावर पावर की ज़रूरत नहीं होती, बैडमिंटन में टेक्निक की ज़रूरत होती है। बैडमिंटन स्ट्रोक में शरीर का कौन सा हिस्सा शक्ति प्रदान करता है, तो ये कलाई करता है। बैडमिंटन खेल के दौरान प्रारंभ की स्थिति में शरीर का भाग किस प्रकार वितरित होना चाहिए, तो ये शरीर का भार दोनों पंजों के अग्रभाग पर होना चाहिए। बैडमिंटन खेल के दौरान प्रारंभ की स्थितियों में दोनों पैरों के मध्य कितना अंतर होना चाहिए, करीब कंधों के चौड़ाई के बराबर होना चाहिए। खेल अच्छे खिलाड़ियों के द्वारा फोर हैंड के लिए एक कौन सी कौन सी ग्रिप ग्रिप है, ग्रिप नहीं है, ग्रिप उपयोग में लाई जाती है, तो ईस्टर्न ग्रिप होती है। बोटल बैटल डोरा किस खेल का प्राचीन नाम है, तो ये बैडमिंटन का है। बैटल डोर है, सॉरी, बैटल डोर किस खेल का प्राचीन नाम है, बैडमिंटन का है। भारत में बैडमिंटन खेल सबसे पहले खेला गया था, ये पुणे में। सर्वप्रथम बैडमिंटन खेल के नियम किस सन में बनाए गए थे, 1987 में। बैडमिंटन इंग्लैंड एसोसिएशन का गठन कब हुआ था, 1887 में। B W F full form क्या है, badminton federation, badminton world federation. B W F का गठन कब हुआ था, 1934 में हुआ था। अभी है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, B W F full form badminton world federation. B F W का गठन कब हुआ, 1934 में। बैडमिंटन खेल में थॉमस कप किसके लिए होता है, तो पुरुषों के लिए होता है। थॉमस कप की शुरुआत कब हुई थी, 1948 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये याद रख लेना। अपर कप की, उबेर कप है, सॉरी, उबेर कप की शुरुआत कब हुई थी, 1957 में। ये भी बैडमिंटन से रिलेटेड है। बैडमिंटन खेल का जन्म हुआ था, ये हुआ था आपका इंग्लैंड में। बैडमिंटन का प्रथम क्लब था बाथ क्लब इंग्लैंड। भारत की प्रथम बैडमिंटन प्रतियोगिता कहाँ व कब हुई थी, तो ये कलकत्ता में 1934 में हुई थी। बी डब्ल्यू एफ का कार्यालय अवस्थित है, ये है मलेशिया में। A B F full form full form है एशियन बैडमिंटन फेडरेशन। बैडमिंटन को ओलंपिक में शामिल किया गया था 1992 बार्सिलोना बर्सिल जो बार्सिलोना में हुए थे स्पेन में, उसमें 1992 में इनको ऐड किया गया था। बैडमिंटन को एशियाड में शामिल कब किया गया था, 1962 जकार्ता में। बैडमिंटन को राष्ट्रमंडल खेलों में कब किया गया था, 1966 में। बैडमिंटन में शटल कॉक का वजन कितना होता है, 4.75 टू 5.50 ग्राम्स होता है। शटल कॉक की लंबाई होती है sixty two point sixty two to seventy centimetre होती है। शटल कॉक के बेस का व्यास कितना होता है, 25 टू 28 सेंटीमीटर। शटल कॉक का अपर डेसिमल डायमीटर होता है 50 टू 55 सेंटीमीटर। शटल कॉक में पंखों की संख्या होती है 14 टू 16। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शटल कॉक का लंबाई कितनी होती है? Sixty sixty two point two seventy centimetre. Shuttlecock का बेस का व्यास कितना होता है? Twenty five to twenty. Shuttlecock का, ओ सॉरी मैं दोबारा से रिपीट कर रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शॉर्ट सर्विस लाइन पोस्ट से कितनी दूरी पर होती है? ये six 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 inch six feet six inch होती है। अमृत दीवान खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से। सैयद मोदी खिलाड़ी ये भी बैडमिंटन से। लेट किस शब्द से संबंधित है? बैडमिंटन से। बैडमिंटन में प्रथम अर्जुन पुरस्कार एन एम नारेकर एवं मीना शाह को मिला था। बैडमिंटन में दूसरा अर्जुन पुरस्कार विजेता दिनेश खन्ना है। बैडमिंटन में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त करने वाले नाम प्रथम द्रोणाचार्य किसको मिला था? तो ये मिला था एम एस आसिफ को, आरिफ को 2000 में मिला था। बैडमिंटन का अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम भारत में कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। बैडमिंटन किस देश का राष्ट्रीय खेल है? ये मलेशिया का। बैडमिंटन के खिलाड़ी को कहा जाता है सेटलर। सुदीरमन कप को, और पैडलर किसको कहा जाता है? उसको टेबल टेनिस के खिलाड़ी को पैडलर बोला जाता है और बैडमिंटन खिलाड़ी को सेटलर बोला जाता है। सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट है, बैडमिंटन से है। विश्व कप टीम विजेता को दिया जाता है ये। बैडमिंटन खेल से संबंधित चड्डा कप, कोनिका कप और योनेक्स कप। योनेक्स भारत की सबसे बड़ी ब्रांड है बैडमिंटन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या क्या है यहाँ? ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसे द्रोणाचार्य अर्जुन अर्जुन राजीव गांधी खेल रत्न तीनों पुरस्कार मिल चुके हैं, जो हैं गोपीचंद पुलेला। बैडमिंटन के इंडोर स्टेडियम की छत की ऊंचाई कितनी होती है? तो ये होती है आपकी नाइनटीन सॉरी नाइन मीटर होती है। आज के हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यही थे। अभी मैं आपको रिवाइज करवा देती हूँ थोड़ा सा और जो पीछे के उसमें आए हुए हैं। 2014 का एक पेपर है, सनबर्न एवं स्नो ब्लाइंडनेस होता है तो ये ऊंचे स्थान पर होता है। सीलर तथा स्पेन स्पेनर निम्नलिखित खेलों में सिद्धांत किसने दिए थे? ये तो अतिरिक्त ऊर्जा का सिद्धांत दिया था सीलर तथा स्पेंसर ने। मांसपेशी ऊतकों की बाहरी परत को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं आपका माइक्रोकॉन्ड्रियम। खेल समाज का अक्स क्षेत्र कौन सा है? ये टीम सामंजस्य को बोलते हैं। अच्छा, टेंडिनाइटिस कहाँ पे चोट होती है? ये कंडरा की सूजन होती है। नेक्स्ट आपका क्या है? खिलाड़ियों में कुंठा का कारण क्या होता है? योग्यता तथा आकांक्षा स्तर में असंतुलन। क्योंकि इसलिए मैंने आपको ये करवाए हैं ताकि आप याद रखो। डेकेथलॉन प्रतियोगिता के द्वितीय विश्व की स्पर्धा को वो क्रम में लिखे तो ये one hundred ten metre hurdle first day होती है, फिर डिस्कस, पोल वॉल्ट और जेवलिन थ्रो और फिफ्टीन हंड्रेड मीटर, ये सारे के सारे क्रम वाइज थे और ये दिवसीय मतलब सेकेंड डे के हैं ये, ठीक है। लाल पेशियों में होती है तो ये ज़्यादा एरोबिक क्षमता होती है लाल पेशियों में। ये आपको मिल, ये इसका पीडीएफ मिल जाएगा आपको फिजिकल एजुकेशन चैनल पे, सॉरी फिजिकल एजुकेशन का जो हमारा क्या बोलते हैं, पूरा पीडीएफ मिल जाएगा आपको टेली, टेलीग्राम चैनल पे, जो फिजिकल एजुकेशन के नाम से टेलीग्राम चैनल है, इसमें आपको लिंक डाल दिया जाएगा और पूरा पीडीएफ आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो उसमें से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.